नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल free legal advice में मैं स्वागत करता हूं अशोक पांडे। आपने अगर हमारा channel free legal advice subscribe नहीं किया, मेरी रिक्वेस्ट है आप प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, जिससे हम आप तक लीगल इन्फॉर्मेशन, लीगल वीडियोस पहुंचाते रहें। दोस्तों बेल आइकन प्रेस कीजिए जिससे लेटेस्ट हमारे वीडियोस इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। आज का जो हमारा लीगल टॉपिक है वो है Anticipatory Bail. आप लोगों ने सुना होगा अग्रिम जमानत के बारे में, Anticipatory Bail के बारे में, और आज हम लोग बात करेंगे Anticipatory Bail या अग्रिम जमानत के बारे में। दोस्तों इंडियन लॉ में सेक्शन 438 सीआरपीसी के हिसाब से, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के हिसाब से Anticipatory Bail रेगुलेट होता है, डिटरमाइन होता है, जो कि डिस्क्रिशनरी पावर है कोर्ट का, कोर्ट का खुद का सेल्फ सुपरवाइज्ड पावर है। अगर वो आपको देना चाहे Anticipatory Bail या अग्रिम जमानत तो वो दे सकती है, नहीं देना चाहे तो नहीं दे सकती है। उसके काफ़ी सारे पैरामीटर्स हैं जो कोर्ट को ध्यान में रखने होते हैं। आज इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में हम लोग शॉर्ट टाइम पे बात करेंगे। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, Anticipatory Bail तभी होता है जब पर्सन अरेस्ट नहीं हुआ है। सपोज that मैंने कोई क्राइम किया, तो अगर मैं Anticipatory Bail के लिए जाना चाहता हूँ तो सबसे पहली कंडीशन ये है कि मुझे पुलिस ने एफआईआर तो रजिस्टर किया हो या मुझे एप्रीहेंशन है कि पुलिस एफआईआर रजिस्टर करने के बाद मुझे अरेस्ट कर लेगी, बट अरेस्ट नहीं किया हो। Because अगर पुलिस ने मुझे अरेस्ट कर लिया तो मुझे Anticipatory Bail में नहीं जाना है, मुझे रेगुलर बेल के लिए क्लेम करना है, अग्रिम जमानत वहाँ पे नहीं अप्लाई होगी। अगर पुलिस ने मुझे अरेस्ट नहीं किया है और मुझे एप्रीहेंशन है, मुझे ऐसा डाउट है कि पुलिस मुझे अरेस्ट कर लेगी किसी क्राइम में जो उसने मेरे अगेंस्ट में मेकअप किया हुआ है या बनाया हुआ है किसी की कंप्लेन के ऊपर, तभी मुझे Anticipatory Bail के लिए जाना है। एंटीसिपेटरी का जो जुरिस्डिक्शन होता है, अग्रिम जमानत का जो जुरिस्डिक्शन होता है, वो हाई कोर्ट का या कोर्ट ऑफ सेशन का होता है और एसएलपी में सुप्रीम कोर्ट का होता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो अरेस्टेड पर्सन है, जो अरेस्ट होना है जिस पर्सन को, वो Anticipatory Bail के लिए क्लेम करेगा। और ये जो मैकेनिज्म है, ये लेजिस्लेशन जो बनाया हुआ है, इस कानून को बनाने के पीछे लेजिस्लेचर का केवल और केवल ये इंटेंशन था कि जो अनड्यू हैरेसमेंट होता है, जो फॉल्स एफआईआर रजिस्टर हो जाती हैं या गलत तरीके से किसी निर्दोष व्यक्ति को जेल में डाल दिया जाए या उसको पनिश किया जाए, उसको टॉर्चर किया जाए, हैरेसमेंट किया जाए, तो इन सारी चीज़ों से बचाने के लिए, फॉल्स फैब्रिकेटेड केसेस से बचाने के लिए Anticipatory Bail का प्रोविजन लेजिस्लेचर ने कानून में लेकर के आए, जो कि डील होता है एज पर सेक्शन थ्री, अ, four hundred thirty eight C R P C nineteen seventy three criminal procedure code के हिसाब से। दोस्तों ये डिस्क्रिशनरी पावर होता है, ये आपका राइट नहीं है, मैंडेटरी एक राइट नहीं है जिसके लिए आप क्लेम करो। ये फैक्ट और सर्कमस्टांस के हिसाब से कोर्ट डिसाइड करती है कि आपको Anticipatory Bail अग्रिम जमानत देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। अगर कोर्ट कंसीडर करती है कि यस ये एक फिट केस है जहां पे एंटीसिपेटरी देना चाहिए, आपको अग्रिम जमानत मिलनी चाहिए, तो कोर्ट आपको देगा। अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि अग्रिम जमानत या Anticipatory Bail नहीं देना चाहिए तो आपको नहीं मिलेगी, आपका राइट नहीं है।
तो दोस्तों, अगर 438 प्रोविजन सीआरपीसी के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो ये डिस्क्रिशनरी पावर हो जाता है कोर्ट का बेल ग्रांट करने के लिए। और जो पर्सन जिसको एप्रीहेंशन है, जिसको डर है कि पुलिस उसको अरेस्ट कर सकती है, अरेस्ट नॉन बेलेबल ऑफेंस में ही होना चाहिए, उसको एप्रीहेंशन नॉन बेलेबल ऑफेंस में होना चाहिए, बेलेबल ऑफेंस में नहीं होना चाहिए। और सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट को ही पावर है जिसमें वो ये डिसाइड करती है कि किसी पर्सन को बेल मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए, अग्रिम जमानत मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए। फैक्ट्स एंड कंडीशन के हिसाब से हाई कोर्ट और सेशन कोर्ट किस चीज़ को ध्यान में रखती है और किस बारे में वो आपको एंटिसिपेटरी अग्रिम जमानत दे सकती है, उसके बारे में बात करें। सबसे पहले कोर्ट ये देखती है कि जो पर्सन जिसको एप्रीहेंशन है अरेस्ट होने का पुलिस से, वो प्रॉपर इंटेरोगेशन के लिए, इन्वेस्टिगेशन के लिए पुलिस में जाएगा, वो मिस नहीं करेगा और पुलिस जब कभी भी उसको कॉल करेगी वो उसको पुलिस स्टेशन में जाना है, अपना स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराना है या इंटेरोगेशन के लिए प्रॉपर पुलिस को हेल्प करनी है। दूसरा, वो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से पुलिस को या किसी विटनेस को या कि जो कंप्लेनेंट है जिसने शिकायत किया है आपके अगेंस्ट में, आप उसको इंड्यूस नहीं करोगे, आप उसको प्रलोभन नहीं दोगे, आप उसे लालच नहीं दोगे पैसे देने या किसी और तरीके से जिससे आप इस केस को डिवर्ट कर सको, मोड़ सको। तो आप किसी भी तरीके से केस में इंड्यूसमेंट नहीं ला सकते हो, प्रलोभन नहीं ला सकते हो, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से थ्रेट नहीं कर सकते हो, धमकियां नहीं दे सकते हो आप किसी भी विटनेस को या कि जो भी पर्सन इन्वॉल्व है, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर इन्वॉल्व है, ये सारी चीज़ें भी कोर्ट ध्यान में रखती है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप इंडिया छोड़ करके किसी दूसरे देश में नहीं जा सकते हो जब तक कि कोर्ट की आपको परमिशन नहीं मिल जाती है। कोर्ट की परमिशन के बाद में ही आप इंडिया छोड़ करके जा सकते हो या बिजनेस पर्पस के लिए जा सकते हो, लेकिन अगर आपको जाना है तो Anticipatory Bail के लिए आपको पहले कोर्ट की परमिशन लेनी पड़ेगी, तभी आप इंडिया से जा सकते हो। कोर्ट और भी कुछ कंडीशंस आपके ऊपर इम्पोज कर सकती है, जैसा कि C R P C as per provision sub clause 3 section 437 3 में डिटरमाइन किया गया है। Four seventy, uh, four thirty seven sub clause 3 criminal procedure code में डिटरमाइन किया गया है। उसके हिसाब से कोई और भी कंडीशन कोर्ट आपके अगेंस्ट में इंपोज कर सकती है Anticipatory Bail देने के टाइम पे। तो इन कुछ चीज़ों को ध्यान में कोर्ट रखती है। नाउ हाई कोर्ट और सेशन कोर्ट इस चीज़ को भी ध्यान में रखती है कि जो ग्रेविटी ऑफ ऑफेंस है, मतलब कितना सीरियस ऑफेंस किया गया है या ऑफेंस है जहां पे आपको बेल एंटिसिपेटरी मिलेगी या नहीं मिलेगी, कोर्ट इसको ध्यान में रखती है। दूसरी कोर्ट अगर ध्यान में रखने वाली चीज़ कोर्ट के लिए ये भी होती है कि इसके पहले जो अभी ऑफेंस हुआ है, इसके पहले भी कोई ऑफेंस आपके थ्रू किया गया है या आपको कन्विक्शन मिला है सिमिलर केसेस में या नहीं मिला है, ये सारी चीज़ें भी कोर्ट ऑफ सेशन और high court, honourable high court ध्यान में रखता है।
नाउ गारंटी की अगर बात करें तो anticipatory bail अलाउ करते टाइम कोर्ट ये भी गारंटी करती है कि आपको ट्रायल के लिए कोर्ट में जाना है, अपनी ट्रायल प्रॉपर कंडक्ट करवानी है कोर्ट से और आपको इंटेरोगेशन के लिए जाना है। इसके साथ ही साथ आपको बेल बॉन्ड भी एग्जीक्यूट करना पड़ सकता है, जिसको तोड़ने पर आपको पुलिस अरेस्ट करेगी और उसके बाद आपको जमानत नहीं मिलेगी। तो ऐसे कुछ अदर भी प्रोविजंस हैं। दोस्तों, हाई कोर्ट और सेशन कोर्ट को मैंने आपको इसके पहले ही बताया, एक डिस्क्रिशनरी पावर होता है anticipatory bail ग्रांट करने का या नहीं करने का। सबसे पहले अगर आपने सेशन कोर्ट में अगर anticipatory bail के लिए क्लेम किया है, फाइल किया है, अगर आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती है तो हाई कोर्ट में आप केस फाइल कर सकते हो anticipatory bail के लिए। अगर हाई कोर्ट से भी रिजेक्ट हो जाती है तो आप सुप्रीम कोर्ट में फाइल कर सकते हो। स्पेशल लीव पिटीशन बोलते हैं, एसएलपी बोलते हैं। एसएलपी आपको सुप्रीम कोर्ट में फाइल करनी है हाई कोर्ट ने जो आपका रिजेक्शन पास किया है anticipatory bail के लिए। तो दोस्तों, आज हम लोगों ने जो बात की है, इसमें हम लोगों ने बात की कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और सेशन कोर्ट किस तरीके से anticipatory bail ग्रांट करते हैं। इसके साथ ही साथ ये जो लिबर्टी दी गई है बेल की, आपको लिबर्टी दी गई है, आप उसका कहीं से भी मिसयूज़ नहीं करेंगे, इसका भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा अगर कोर्ट आपको anticipatory bail ग्रांट करती है। तो anticipatory bail as per provision 438 deal होता है सीआरपीसी के हिसाब से। क्या कंडीशंस होती हैं उसके ऊपर मैंने आपको बताया, और ये भी बताया कि हाई कोर्ट सेशन कोर्ट का डिस्क्रिशनरी पावर है, लेकिन इसके साथ में ही सुप्रीम कोर्ट भी आपके पिटीशन को मेंटेन कर सकती है, आपकी एप्लीकेशन अलाउ कर सकती है, बट एसएलपी आपको सुप्रीम कोर्ट में फाइल करनी पड़ेगी। दोस्तों, बहुत ही वाइड टॉपिक है, अगर आप मुझे कोई सवाल पूछना चाहते हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे मेंशन कीजिए, आपके सुझावों का भी स्वागत करता हूं। इस वीडियो और आपके समय देने का धन्यवाद, और हमारा चैनल free legal advice आप सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे लगातार हमारे वीडियो और इंफॉर्मेशन, लीगल इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।